See, retail में सबसे ज़्यादा important होता है आपका inventory management. अगर आपको inventory manage करना आगया, तो आपको retail चलाना आगया. आपके पास अगर 100 रुपे ऐसे cash है, और अगर आपको उसको invest करना है, तो आप कहां करेंगे? Store opening में लगाएंगे और कुछ inventory में भी लगाएंगे. Inventory अच्छी होगी, तो माल बिकेगा, माल बिकेगा, तो बार-बार customer आएंगे. But important इसमें ये है कि जो inventory mismanagement होना शुरू हो जाता है, तो आपके जो भी profits हैं, वो losses में convert होने शुरू हो जाते हैं, जो कि आपको नजर नहीं आता. और उसको ठीक करने का सबसे इच्छा तरीका है कि अगर आप data driven organization है, आप एक professional, retail, professional के साथ काम कर रहे हैं, तो शायद आपका जो store है, वो perform करना शुरू कर दे. Retail एक science है, इसको अगर science की तरह manage करेंगे, तो आप बहुत जादा मुनाफ़ा कमा सकते हैं.